Hello Friends, आज की इस Video में हम तीन स्कीम्स का comparison करने वाले हैं। पहली है LIC की प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, दूसरी है senior citizen savings scheme जिसे scss भी कहते हैं, और तीसरी है आरबीआई के फ्लोटिंग रेट सेविंग्स bonds। इन तीनों को हम कंपेयर भी करेंगे, साथ ही साथ डिटेल में समझेंगे भी, और Video के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी SCHEME किसके लिए सूटेबल है, कौन सी SCHEME किसको लेनी चाहिए और किसको नहीं लेनी चाहिए। तो आप Video को एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, मेरा नाम पुनीत नागपाल है, मैं एक Certified Financial Planner हूं, पिछले 16 साल से फाइनेंस इंडस्ट्री में हूं। अगर आप चाहें तो मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैंने अपना नंबर शेयर कर दिया है। और हाँ, अगर आप हमारे YouTube channel nagpal investments में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। PMVVY, senior citizen saving scheme, SCSS और rbi bonds को हम एक एक करके देखते हैं किसमें क्या होता है और कैसे इन्वेस्टमेंट किया जाता है। सबसे पहले देखते हैं कि कौन इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है। कोई भी सीनियर सिटीजन जिनकी एज 60 साल या उससे ऊपर है वो LIC की PMVVY में, में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। SCSS में भी सीनियर सिटीजन यानी जिनकी एज 60 या 60 से ज्यादा है वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ एम्प्लॉइज जिन्होंने वीआरएस लिया है यानी वॉलेंट्री रिटायरमेंट लिया है और उनकी एज 55 है या उससे ज्यादा है तो वो भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कोई भी रिटायर्ड डिफेंस के एम्प्लॉइज जिनकी एज मिनिमम 50 है या उससे ज्यादा है तो वो भी senior citizen saving scheme में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। rbi bonds में कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल या एचयूएफ इन्वेस्टमेंट कर सकता है। इनफैक्ट माइनर्स के नाम पे भी इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, कोई भी 18 प्लस तो इन्वेस्टमेंट कर ही सकता है। मोड ऑफ होल्डिंग देख लेते हैं। PMVVY में फ्रेंड्स इंडिविजुअल नाम से ही इन्वेस्टमेंट होता है, जॉइंट में इन्वेस्टमेंट नहीं होता है। Senior citizen saving scheme जो है उसमें इंडिविजुअल के नाम से भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या जॉइंट भी कर सकते हैं अपने स्पाउस के साथ। rbi bonds में भी आप इंडिविजुअल यानी अपने नाम से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या फिर जॉइंट में जॉइंट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अब देखते हैं कि वेयर टू अप्लाई यानी कौन सी SCHEME लेने के लिए आपको कहां पे अप्लाई करना होगा। PMVVY के लिए आपको LIC of India में अप्लाई करना होगा, LIC से ही ये प्लान लिया जा सकता है। Senior citizen saving scheme के लिए Post office या कुछ सेलेक्टेड बैंक्स में आप अकाउंट खुलवा सकते हैं। rbi bonds के लिए भी आपको बैंक्स में ही अकाउंट खुलवाना होगा। Generally HDFC bank, ICICI, State Bank of India type के बैंक्स में ये आपको मिल जाएगी। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं तो PMVVY में कम से कम one lakh fifty six thousand six hundred fifty eight rupees होता है। तीनों ही SCHEME में फ्रेंड्स वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना होता है, यानी एक ही बार पैसा देना होता है। मिनिमम एक हजार रुपए से आप senior citizen saving scheme खुलवा सकते हैं। rbi bonds भी आप एक हजार रुपए या उसके मल्टीपल में इन्वेस्टमेंट करके स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं तो फ्रेंड्स LIC की PMVVY में 15 लाख से ज्यादा आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। आपने जितने भी पहले अगर SCHEME ये वाली ले रखी है तो सब मिला के 15 लाख की लिमिट है। सेम लिमिट है SCSS में भी। rbi bonds में फ्रेंड्स कोई भी लिमिट नहीं है, आप अनलिमिटेड अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं।
तो जैसा कि हम देख ही रहे हैं PMVVY senior citizen saving scheme और rbi bonds का हम comparison देख रहे हैं। आप देख लेते हैं कि क्या टेन्योर रहता है किस स्कीम में। PMVVY में ये 10 साल के लिए अकाउंट होता है, इसको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते। SCSS 5 साल के लिए इन्वेस्टमेंट होती है और इसको 3 साल के लिए आप एक्सटेंड कर सकते हैं। rbi bonds अगर आप करा रहे हैं तो ये 7 इयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट होता है, इसमें भी एक्सटेंशन अलाउड नहीं होता है। अब फ्रेंड्स हम देख लेते हैं टैक्स रिबेट हमें किसमें मिलती है और किसमें नहीं मिलती। PMVVY में टैक्स रिबेट हमें नहीं मिलती है। Senior citizen saving scheme में हमें सेक्शन 80C के अंडर टैक्स बेनिफिट मिल जाता है। मैक्सिमम 1,50,000 का ये टैक्स बेनिफिट हम ले सकते हैं। rbi bonds में भी हमें टैक्स रिबेट नहीं मिलती है। अब देख लेते हैं कि टैक्स का और टीडीएस का क्या फंडा रहता है, किसमें टीडीएस कटता है किसमें नहीं कटता है। फ्रेंड्स PMVVY में जो इंटरेस्ट हमें मिलता है वो टैक्सेबल होता है, लेकिन टीडीएस फिलहाल एलआईसी नहीं काटती है। Senior citizen saving scheme का भी इंटरेस्ट टैक्सेबल होता है और अगर पचास हजार रुपए एनुअल से ज्यादा आपको इंटरेस्ट मिलता है साल में तो आपका टीडीएस कटता है। अगर आप टीडीएस नहीं कटवाना चाहते तो 15 जीएच या एच फॉर्म भर के दे सकते हैं। rbi bonds में भी इंटरेस्ट टैक्सेबल है और अगर इंटरेस्ट पांच हजार रुपए साल से ज्यादा है तो टीडीएस कटता है, आप 15 जीएच फॉर्म भर के दे सकते हैं अगर आप टैक्स नहीं कटवाना चाहते। अब बात कर लेते हैं बीच में सरेंडर करने की, तो PMVVY में सिर्फ तभी, तभी आप सरेंडर कर सकते हैं अगर आपके साथ या आपके स्पाउस के साथ कोई क्रिटिकल इलनेस हो जाती है, अदरवाइज आप इसे सरेंडर नहीं कर सकते। Senior citizen saving scheme आप इजीली सरेंडर कर सकते हैं बीच में। rbi bond सिर्फ सीनियर सिटीजन ही सरेंडर कर सकते हैं बीच में। अगर एज 80 से ज्यादा है तो 4 साल का लॉक इन रहेगा, 70 से 80 साल के एज बीच में एज है तो 5 साल के बाद आप इसे बंद कर सकते हैं और 60 से 70 के बीच में एज है तो 6 साल के बाद आप इसे सरेंडर कर सकते हैं। पेनल्टी क्या लगती है वो बता देता हूँ। PMVVY में 2% अमाउंट कट जाएगा आपका जितना भी आपने डिपॉजिट किया है सरेंडर करने पे। और अगर senior citizen saving scheme है तो और 1 साल से पहले आप ले रहे हैं तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। 1 साल से 2 साल के बीच में 1.5% ऑफ डिपॉजिट अमाउंट पेनल्टी लगता है, 2 साल से 5 साल के बीच में 1% पेनल्टी लगती है। rbi bonds में जो भी लास्ट का आपको इंटरेस्ट मिलेगा उसका 50% काट लिया जाता है अगर आप इसे बीच में सरेंडर करते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं सबसे जरूरी एस्पेक्ट कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट किस स्कीम में हमें क्या मिल रहा है। यही मेन एक ऐसी बात होती है जिससे हम डिसाइड करते हैं कि कौन सी स्कीम अच्छी है और कौन सी नहीं है। PMVVY में फ्रेंड सबसे ज्यादा रेट है ईयरली 7.66%, हाफ ईयरली पेंशन लेना है तो 7.52%, क्वार्टरली लेना है तो 7.45% और मंथली लेना है तो 7.40%। फ्रेंड्स एक क्वेरी रहती है लोगों की कि ये रेट चेंज होगा या नहीं। 10 साल के लिए सेम रेट रहेगा अगर आप एक बार इन्वेस्टमेंट कर देंगे तो। SCSS में रेट है 7.40% क्वार्टरली मिलता है इसमें, और rbi bonds का रेट है 7.15% हाफ ईयरली, लेकिन ये फ्लोटिंग रेट है यानी इसमें रेट हर 6 महीने बाद चेंज होगा। आगे आपको 6 महीने बाद कितना रेट मिलेगा वो पहले से निश्चित नहीं है, ये चेंज होता रहेगा, ये डिपेंड करेगा गवर्नमेंट पे।
अब एग्जाम्पल से हम समझ लेते हैं, pmvvy अगर आप करा रहे हैं, आप अगर उसमें 15 लाख डिपॉजिट कर रहे हैं तो आपको महीने का 9,250 रुपए पेंशन मिल जाएगा। अगर आप senior citizen saving scheme ले रहे हैं और 15 लाख उसमें डिपॉजिट कर रहे हैं तो आपको तीन-तीन महीने में 27,750 रुपीज मिलेगा इंटरेस्ट, जो कि 7.4% के हिसाब से है। अगर आप rbi bonds में 15 लाख रुपीज डिपॉजिट करेंगे तो आपको इसमें छह-छह महीने में इंटरेस्ट मिलेगा, छह-छह महीने में आपको 53,625 मिलेगा। हाँ, इस पे मैंने स्टार इसलिए लगाया है क्योंकि अगले 6 महीने बाद क्या रेट होगा वो पता नहीं है, वो चेंज होगा, फ्लोटिंग रेट है इसमें, मैंने जैसे पहले आपको बता ही दिया है। तो चलिए अब देखते हैं कि लोन फैसिलिटी किस स्कीम में है और किस स्कीम में नहीं है। pmvvy में फ्रेंड्स आप लोन ले सकते हैं 3 साल के बाद, मैक्सिमम जो डिपॉजिट अमाउंट है उसका 75% तक आप लोन ले पाएंगे। Senior citizen saving scheme में लोन अवेलेबल नहीं होता है फ्रेंड्स, इसमें आप लोन नहीं ले सकते। rbi bonds में भी आप लोन नहीं ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं आपको बताऊंगा कौन सी स्कीम किसको लेनी चाहिए और किसको नहीं लेनी चाहिए, यानी किसके लिए कौन सी स्कीम सूटेबल है और किसके लिए कौन सी स्कीम सूटेबल नहीं है। सबसे पहले बात करेंगे pmvvy यानी प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना की। मान लीजिए आपको 10 साल के लिए पैसा नहीं चाहिए, आप और वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स हो जाए अगले 10 साल के लिए 7.4 या 7.66, तो आपको प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मैक्सिमम 15 लाख तक आप कर पाएंगे। जो करंट रेट चल रहे हैं उसके लिए लास्ट डेट है 31 मार्च 2022। इसके बाद क्या रेट होगा वो पहले से पता नहीं है हमें। अभी जो रेट चल रहा है जो मैंने आपको बताया है वो 31 मार्च 2022 तक वैलिड है। अब बात कर लेते हैं scss यानी senior citizen saving scheme किसको लेनी चाहिए। मान लीजिए आप कम टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, 5 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और आपको हो सकता है बीच में पैसे की रिक्वायरमेंट भी हो, आप जब चाहे पैसा ले भी पाए, तो आपको फिर senior citizen saving scheme में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना को अवॉइड करना चाहिए अगर आपको बीच में पैसे की जरूरत पड़ सकती है। इसके लिए जो करंट रेट चल रहा है उसके लिए लास्ट डेट है 30 सितंबर 2021। इसके बाद क्या रेट होगा वो बाद में ही पता लगेगा। अब rbi bonds किसको लेने चाहिए वो मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए आप सीनियर सिटीजन है और आपने pmvvy और senior citizen saving scheme ले ली है 15-15 लाख की, आपके पास और अमाउंट है इन्वेस्ट करने के लिए, तो आप rbi bonds में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। या मान लीजिए आपकी उम्र आप सीनियर सिटीजन नहीं है, आपकी उम्र कम है, तो भी आप इसमें rbi bonds में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ध्यान रखिएगा बीच में आपको 7 साल के लिए पैसा बीच में नहीं मिलने वाला है। अगर आप पैसा 7 साल के लिए रोक सकते हैं तभी आप इसमें इन्वेस्ट करिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं मेरी ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके मुझे मोटिवेट जरूर करिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आशा करता हूं आप अपने घर पे खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much friends, good bye.